हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों नई जॉब की इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों आईसीएआर के ही एक इंस्टीट्यूट की तरफ से, इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट की तरफ से। शॉर्ट नोटिफिकेशन इसका पहले ही आ चुका है, हो सकता है आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंच गई हो, लेकिन अगर नहीं पहुंची है तो ये वीडियो आपके बहुत काम की हो सकती है। हर एक छोटी से छोटी डिटेल हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। टेंथ पास एलिजिबल हैं, अक्रॉस इंडिया आपकी जॉब लोकेशन रहेगी, किन किन सेंटर्स में आपकी लोकेशन रहेगी, सारे सेंटर की जो लिस्ट है वो भी मैं आपको वीडियो के लास्ट में ज़रूर बताऊंगा। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़ हर एक डिटेल का पता चल जाए। सबसे पहले बता देता हूं दोस्तों कि टेंथ पास एलिजिबल है और इसी पेज पे आके आपको अप्लाई करना है। यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस रीड करने के बाद आपको यहाँ पे I agree पे टिक करना है और प्रोसीड टू रजिस्टर पे क्लिक करके आपको अप्लाई करना शुरू कर देना है। फिलहाल डालते नजर नोटिफिकेशन में क्या क्या जो है वो लिखा गया है। नोटिफिकेशन में दोस्तों सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि रिक्रूटमेंट जो है वो टेक्नीशियन टी वन की पोस्ट के लिए, जिसमें कि टेंथ पास एलिजिबल है। आईसीआर के हेडक्वार्टर और आईटी रिसर्च इंस्टीट्यूट्स में आपका जो है वो लोकेशन रहेगा। अठारह तारीख को इसका नोटिफिकेशन जारी करा गया है इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट का, और टेंथ जनवरी तक आप जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अठारह तारीख से आवेदन शुरू है, टेंथ ऑफ जनवरी तक आप अप्लाई कर सकते हैं। और आपका जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन सीबीटी लिया जाएगा वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी से पाँच फरवरी के बीच में जो है वो लिया जाएगा। ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। इसके अलावा वैकेंसीज की बात करें, सिक्स फोर वन वैकेंसीज है, यानी कि साढ़े छः सौ के आसपास की वैकेंसी है और इसको बढ़ाया जा सकता है, कम करा जा सकता है, ये डिपेंड करता है उनके ऊपर कि वो इसको बढ़ाना चाहते हैं या कम करा करना चाहते हैं। और ये जो है बिना आपको कोई नोटिफिकेशन जारी करे इनको बढ़ाया भी जा सकता है। टू एटी सिक्स अनरिजर्व के लिए, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए सिक्सटी वन, नाइन्टी थ्री एस सी के लिए, एस टी के लिए सिक्सटी एट है, ओबीसी के लिए वन थर्टी थ्री है, एक्स सर्विसमैन के लिए आठ है और पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए छः वैकेंसी है। बात करें क्वालिफिकेशन की तो यहाँ पे दोस्तों जो है अगर आप ने जो है वो मैट्रिकुलेशन पास करा हुआ है, आप बिल्कुल एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। आपको आपका जो है वो बताना पड़ेगा कि आपने कितने मार्क्स जो है वो ऑब्टेन करे हैं और परसेंटेज में बताना पड़ेगा। अगर आपके मार्क्स fifty nine point nine nine percent है तो उसको आप सिक्सटी परसेंट नहीं लिख सकते हैं, आपको fifty nine point nine nine percent ही लिखना पड़ेगा। तो एक्यूरेट जो है वो आप अपना परसेंटेज बताइएगा। एग्जामिनेशन सिटीज़ की बात करें तो यहाँ पे जो है वो पांच सिटीज़ प्रेफरेंसेस आपको दी जाएंगी, आपको वो पांच सिटीज़ चुननी होंगी जहाँ पे आप एग्जामिनेशन दे पाए। अक्रॉस इंडिया एग्जामिनेशन होने वाले हैं, आपके आसपास ही आपको जो है कोई ना कोई लोकेशन मिल जाएगा। इसके अलावा जो है वो सिटीज़ एग्जामिनेशन को चेंज करा जा सकता है, हो सकता है आप जो प्रेफरेंसेस देते हैं उनके अलावा भी आपको जो है वो कहीं और एग्ज़ाम देने के लिए जाना पड़े, तो इस चीज़ के लिए भी आप रेडी रहिएगा। अठारह से लेकर तीस साल तक एज का क्राइटेरिया रखा गया है।
आपकी एज मिनिमम अठारह साल और मैक्सिमम एज थर्टी ईयर होनी चाहिए। आपकी एज जो है वो देखने की जो लास्ट डेट है वो इसी 10 जनवरी को जो है वो रखी गई है। 10 जनवरी तक आपकी एज अठारह से कम और 30 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। Age relaxation as per government rule जैसा कि पहले मिलती आई है। अनरिजर्व के लिए दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है वन थाउजेंड रुपीज़ ओबीसी के लिए भी। इसके अलावा women, SC, ST, person with disability, इनके लिए तीन सौ रुपये की फ़ीस रखी गई है, जो कि मात्र रजिस्ट्रेशन फ़ीस है, एग्जामिनेशन फ़ीस इसमें जो है वो नहीं है। तो तीन सौ रुपये की आपको फ़ीस पे करनी पड़ेगी अगर आप फीमेल कैंडिडेट, एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो। इसके अलावा दोस्तों अगर सीबीटी एग्जाम की बात करें तो यहाँ पे जो क्वालिफाइंग मार्क्स है वो फोर्टी परसेंट है अनरिजर्व के लिए, थर्टी परसेंट है और एस सी एस टी के लिए ट्वेंटी फाइव परसेंट। इसके अलावा दोस्तों हंड्रेड क्वेश्चंस आएंगे जिसमें नेगेटिव मार्किंग भी ज़रूर होगी। इसके अलावा जो कि अगर आप ज़्यादा डिटेल में जानकारी चाहते हैं तो आप आके नोटिफिकेशन विजिट करें, आपको पता चल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों पूरे इंडिया में एग्ज़ाम्स जो है वो कंडक्ट किए जाएंगे। बाकी जो भी जब भी एग्जामिनेशन होगा उसकी जानकारी आपको जो है उनकी वेबसाइट पर मिल जाएगी। अप्लाई करने के लिए यहाँ पे लिंक दे रखा है, लेकिन शुरुआत में जो लिंक बताया था वहीं पर जाके आपको अप्लाई करना है। लोकेशन की बात करें तो ये आईसीएआर के दोस्तों इंस्टीट्यूट है जहाँ पे जो है आपका लोकेशन जो है वो रह सकता है और किस किस लोकेशन में कितनी कितनी वैकेंसी है यहाँ पे आप देख सकते हैं। हर एक सिटी में जो है वो लगभग इनका इंस्टीट्यूट है जो मेन सिटीज़ है इंडिया की। तो यहाँ पे लोकेशंस पे आप देख सकते हैं और ये प्रेफरेंसेस भी आपको जो है वो देखने को मिलेगी कि आप कहाँ पे जो है वो काम करना चाहते हैं। तो ये सारी जानकारी दोस्तों अवेलेबल है उनकी वेबसाइट पर, उनकी नोटिफिकेशन में लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके रीड करिए और अगर आप एलिजिबल हैं, टेंथ पास करी हुई है, आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों आज की इस वीडियो में। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में पूछिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।